महाकालेश्वर के वह रहस्य जिन्हें अब तक हमने बस सुना था, अब उस हकीकत से रूबरू होने की बारी है। एक प्राचीन कथा के अनुसार महाकालेश्वर का शिवलिंग तब प्रकट हुआ था जब महादेव को राक्षस दुष्यंत का अंत करना था। महादेव दुष्यंत राक्षस के लिए काल बनकर आए और अवंतिका नगरी की प्रजा के आग्रह पर महाकाल वहीं उपस्थित हो गए। दक्षिण मुखी शिवलिंग इस समय पूरे संसार के सभी शिवलिंग या अन्य ज्योतिर्लिंग का जलाधारी उत्तर दिशा की ओर है, परंतु महाकालेश्वर एक ऐसा ज्योतिर्लिंग है जिसकी जलाधारी दक्षिण दिशा की ओर है। बारह ज्योतिर्लिंगों में से महाकाल ही सर्वोत्तम ज्योतिर्लिंग है, अर्थात आकाश में तारक शिवलिंग, पाताल में हाटकेश्वर शिवलिंग एवं पृथ्वी पर महाकालेश्वर शिवलिंग ही मान्य शिवलिंग है। यह शिवलिंग स्वयंभू है। महाकाल ही समय को चलाते हैं और काल भैरव काल का नाश करते हैं। उज्जैन की इसी कहानी को जानने के लिए हमारी टीम निकल पड़ी रोमांच से भरे इस सफर पर।
रहस्यमयी और चमत्कारों से भरी हुई नगरी उज्जैन में आपका स्वागत है। प्राचीन अवंतिका साम्राज्य, जहां के कभी शासक थे विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त मौर्य व राजा भर्तृहरि। अपनी ही महिमा का वर्णन करती है ये प्राचीन नगरी उज्जैनी, उज्जैन व अवंतिका, जहां के राजा हैं स्वयं कालों के काल महाकाल। ये अनूठा सफर है उसी पावन नगरी की जहां होगी दिव्यता से साक्षात्कार। जुड़िए रोमांच दिल से के इस नए एपिसोड में हमारे साथ।
उज्जैन स्टेशन से महाकालेश्वर मंदिर ज्यादा दूर नहीं था, तो हमने इस सफर को जारी रखा और पहुंच गए महाकालेश्वर के दरबार की ओर।
आखिरकार महादेव की इस माया नगरी में हमारा आगमन हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं आगे और प्राप्त करते हैं महादेव का आशीर्वाद। देखते रहिए MpLive न्यूज़।
हमने सभी नियमों का पालन करते हुए मंदिर के अंदर प्रवेश किया। मंदिर के अंदर काफी भीड़ थी, लोगों का लगातार आना जाना बना हुआ था। मंदिर के अंदर दीवारों पर भी हमने कई अलग प्रकार की आकृतियों को देखा जो देखने में बहुत ही आकर्षित लग रही थी।
हम पहुँच गए फिर मंदिर के प्रांगण की ओर। वहाँ पर लगातार लोगों की भीड़ बनी हुई थी। लोगों का आना जाना लगातार वहाँ पर हो रहा था। हमने भी थोड़ा सा इंतजार किया और शिवलिंग की ओर हम प्रस्थान करने लगे और पहुँच गए स्वयं महाकालेश्वर शिवलिंग के सामने। हमारी ठीक आँखों के सामने महाकालेश्वर शिवलिंग विराजित थे। हम उन्हें देख के एक अलग अनुभूति का एहसास कर रहे थे।
अभी हम लोग अंदर से बाहर ही आ रहे हैं और महाकालेश्वर शिवलिंग को देखकर जो अनुभव हमें हुआ उसे हम शब्दों में बयां नहीं कर पाएंगे। वो शांति, मन एकदम खाली हो गया। ऐसा नहीं कि कोई भाव, ना कोई द्वेष, कुछ भी नहीं। उन्हें देख के ही तृप्ति महसूस होती है। नियमों के अनुसार हम उन्हें छू नहीं सकते थे, हम बस उन्हें दूर से देख रहे थे, पर सच में ऐसा लग रहा था कि वो भी हमें देख रहे हैं और आशीर्वाद दे रहे हैं।
हमने पूरे मंदिर को ध्यान से देखा, वहाँ के वातावरण को महसूस किया और फिर हम महाकालेश्वर मंदिर से आगे प्रस्थान कर गए। मंदिर से निकलने के बाद हम पहुँचे राम घाट की ओर। हमने बड़ी कहानी सुनी थी राम घाट की, परंतु इसके पीछे की जो कहानी थी, असली कहानी, वो हमें नहीं पता था। तो हम पहुँच गए राम घाट और वहाँ के पुजारी जी से हमने बात की, आखिर इस राम घाट की क्या कहानी है, आखिर इस घाट का नाम राम जी के ऊपर ही क्यों रखा गया था।
मैं इस वक्त shipra नदी के तट के किनारे बैठा हूँ और हमारे साथ है पंडित भार्गव जी। चलिए जानते हैं क्या कहानी है इस राम घाट की। पंडित जी, आप ये बताइए कि इस तट का नाम राम घाट क्यों पड़ा, क्यों राम जी का नाम इस तट से जो-, जोड़ा जाता है?
त्रेता के चौथे चरण में भगवान राम का जब जन्म होता है, उस समय उस पीरियड में दशरथ जी का देहांत होता है कुछ समय बाद में। तब जो है दशरथ जी का देहांत के बाद में वनवास से लौटते हुए राम जी ने अपने माता पिता के पिताजी के जो है अस्थियाँ लेकर के और पिंडी तो उनका जो भी कार्यक्रम हो चुका था बाकी ये पिंडदान करवाया उनको। त्रेता के बाद दशरथ जी के जन्म युग से कारी पिंडदान के बाद जो है इसका रामघाट नाम पड़ जाता है। और इसमें अवंतिका नगरी में राम जी की और अवन महाकाल की सारी भूमिकाएँ हैं। और महाकाल राम जी की कृपा से इसको जो नदी को हम लोग कहते हैं वेद माता, विष्णु स्वरूपा kshipra तारणी उत्तर वाहिनी माता है। तो यहाँ पे जो इनका संगम हुआ है तो ये पे गंगा, नीलगंगा और kshipra, इन तीनों का संगम हुआ है, इसलिए इनका नाम इस जगह का लक्ष्मण श्री संगमेश्वर महादेव पड़ा है।
वैसे तो इन उज्जैन शहर में कई चमत्कारिक मंदिर शामिल हैं। ऐसे ही एक चमत्कारिक मंदिर की ओर हम खड़े हैं जिसका नाम है संगमेश्वर मंदिर लक्ष्मण सीढ़ी, जो उज्जैन में ही स्थित है। चलिए जानते हैं यहाँ के पंडित जी से कि आखिर क्यों इसका नाम संगमेश्वर मंदिर पड़ा। पंडित जी, इस संगमेश्वर मंदिर का मान्यता क्या है? क्या यहाँ का प्रसिद्ध कोई कथा कहानी जो कुछ भी है, कृपया करके आप हमारे वो दर्शकों को सुनाइए।
ये महाकालेश्वर महाराज जो है, स्वयंभू महा है और इनके आसपास जितने भी महादेव बैठे हुए हैं, ये सब चौरासी महादेव के अंतर्गत आते हैं। और ये जो shipra नदी के किनारे पर, राम घाट पर संगमेश्वर महादेव का जो मंदिर है, इस मंदिर का सबसे बड़ा इतिहास ये है कि यहाँ पर नाग नागिन का जोड़ा बैठकर और उनकी पूजा होती है, संगम हो जाता है नाग नागिन का। यहाँ पर जो भी व्यक्ति अपने परिवार से छुड़ा बिछड़ा हो, जिसकी ब्याह शादी नहीं हो रही हो, जिसके सब कई प्रकार के कार्य रुके हो, तो उनके सबके कार्य संगमेश्वर महादेव के अभिषेक करने से हो जाते हैं। ये स्वयंभू है, अपने आप जागृत हुए हैं और इनके द्वारा यहाँ पर समस्त कार्य आनंद पूर्वक पूर्ण होते हैं, इसलिए इनका नाम संगमेश्वर महादेव पड़ा हुआ है। दूसरा, यहाँ पर संगम नदी बची हुई है, अयोध्या मथुरा माया काशी कांची अवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तपुरी मोक्षदायिका है। इन सप्तपुरियों में गंगा जमुना सरस्वती रेवा पयोष्णी नर्मदा जली, ये यहाँ पर आकर विराजमान हुई है। सभी नदियों का यहाँ पर संगम हुआ है और संगम तीर्थ के ऊपर संगमेश्वर महादेव बैठे हुए हैं और ये हर आदमी का संगम कराते हैं। जय महाकाल महाराज की।
वहाँ पहुँचने के बाद हमें एक और नई अजीब सी बात पता चली। वहाँ जो shipra नदी बहती है वहाँ सिर्फ एक नदी नहीं बल्कि वहाँ एक संगम है तीन नदियों का। आखिर इसके पीछे क्या राज था वो हमने वहाँ के पंडित जी से जानना चाहा और उन्होंने जो हमें कहानी बताई वो बहुत ही चौंका देने वाली थी।
चलिए हम जानते हैं कि क्या विशेषता है shipra नदी की। पंडित जी से।
ये shipra नदी जो है कृष्ण भगवान के चरणारविंद से निकली हुई है। इसका शास्त्र में लिखा हुआ है, विष्णोर्देहात्मत्पुण्य क्षिप्रेतम पापनाशिनी ग्रहणार्थम मया देवी स्नानम में सफलम कुरु। दूसरा, सब नदियाँ पूर्व की तरफ बहती है, परंतु shipra जो है उत्तर वाहिनी है, उत्तर की तरफ बहती है। और जितने भी प्राणी शांत होते हैं यहाँ पर स्नान करने से उनका मोक्ष हो जाता है, उत्तर दिशा में चले जाते हैं भगवान श्री कृष्ण के पास। ये सबसे बड़ी विशेषता है। यहाँ पर जो पिंडदान किया जाता है तो उससे पितृ तिर जाता है, मोक्ष हो जाता है, वापस उसका जन्म नहीं होता है। लोग उन्होंने कहते हैं मरना मरना सब कहे, पर मरना जाने न कोई, मरना ऐसा हो कि उसके बाद मरना ही नहीं हो है।
इस तरह हमने महाकालेश्वर मंदिर और राम घाट के कहानी को और उसके इतिहास को जाना और वहां से हम आगे बढ़े तो हमें एक गुफा के बारे में पता चला।
हम इंतजार कर रहे हैं कि थोड़े से थोड़ी देर के लिए।